वेल्केम बेक टो मैं चैनल मैं फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है तो आज हम लोग इलेक्ट्र प्रेटिंग के सब्जेक के बारे में देखने बारे हैं कि इलेक्ट्र प्रेटिंग क्या होता है किस तरह से वह वर्क करता है वह हमें आज जानना है उसकी इंफ़र्मेशन आपी आसानी हो जाएगी तो हम लोग चलिए शुर्य करते हैं इलेक्ट्र प्रेटिंग लेक्ट्र प्रेटिंग उसके पहले इलेक्ट्र लिशिस के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं तो यहाँ पर मैंने जो डाग्राम ड्रॉ की है वह है इलेक्ट्र लिशिस की डाग्र तो electrolysis क्या होता है जब किसी भी DC supply को हम किसे metal को या किसी substance को अगर supply देते हैं तो उसके भाईय रशना में उसके भारी भाग में कोई बदला नहीं होता है सिर्व उसमें से current flow होता है लेकिन यही DC supply जब हम किसी liquid form में देते हैं तो उसके अंदर क्या होता है बदला होता है जैसे हम लोग पानी में अगर DC supply जब देते हैं पानी बनता है H2O hydrogen oxygen से पानी बनता है उसमें अगर हम लोग देते हैं तो पानी के दो main particles को क्या कर देता है अलग कर देता है इसका मतलब H2O अलग हो जाएगा oxygen अलग हो जाएगा इसी process को हम लोग कहते है electrolysis process तो सबसे पहला मैंने यहाँ पर electrolysis आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ एक diagram ड्रा की गई है इक diagram में अगर आप देखोगे तो इसके अंदर हमने एक glass का jar लिया हुआ है इस glass की jar में दो electrode लगाए है उनको battery दोरा supply दिया गया है तो सबसे पहला battery का positive जोड़ा गया है उसको हम लोग anode कहते है और electrolysis को समझने के लिए हमने यहाँ पर क्या किया है एक electrolyte लिया है liquid लिया है COSO4 का COSO4 मतलब क्या copper sulfate तो copper sulfate का liquid हमने इसके अंदर लिया हुआ है तो जैसी ही हम battery दोरा इन दो electrode को supply देंगे तो क्या हो जाएगा अंदर COSO4 के दो main particles होते हैं COSO4 जिससे COSO4 बना है यह दो COSO4 क्य क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा इसका मतलब CU अलग हो जाएगा SO4 अलग हो जाएगा तो जैसे मैंने यहाँ पे CU लिखा है SO4 लिखा है से वो positive के तरफ attract होता है इसका मतलब यहाँ पे CU और SO4 दोनों क्या हो जाएंगे अलग अलग हो जाएंगे इसी process को हम लोग कहते है electrolysis process और इसी process का इस तरफ हम लोग क्या करते है electroplating के काम के लिए करते है तो electroplating के बार जो अभी चले जानते हैं तो electroplating क्या होता है कि जब एक धातु के उपर दूसरी धातु का layer चड़ाया जाता है उसको हम लोग कहते है electroplating तो electroplating करने के लिए हमने यहाँ एक diagram दिखाई है जो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जागा कि electroplating किस तरह से किया जाता है सबसे पहला electroplating क्यों करते है यह जानना भी बहुत ज़रूरी है तो electroplating क्यों किया जाता है सबसे पहला reason है corrosion जो हम लोग ऐसे कुछ metals होते है जिसको रश्टीम पकड़ती है corrosion पकड़ती है जिसे iron ऐसे कुछ metals को रश्टीम पकड़ती है उसके अपर हम लोग प्लेटिंग करेंगे एक धात्तु का दुसरे धात्तों पर layer चड़ाएंगे तो उसके ओपर corrosion पकड़ेगा नहीं उस धात्तों की जो life है वो बढ़ जाएगी, extend हो जाएगी यह benefit होता है हमको electroplating करने से second है in chance appearance यह उस धातों की सुन्दरता बढ़ जाती है दिखने में वो खूप सुरत दिखता है attractive दिखता है जैसे gold plated watches आती है या chroming plating के handles होते है doors होते है उसको handle bars होते है तो वो, okay third है increased durability धातों के अंदर जो टिकाव पना है मजूत पना है उसके अंदर बढ़ जाता है वो hardness बन जाएगा उसकी strength बढ़ जाएगी तो increased durability भी है यह important point है तो यह electro bleeding करने से हमें advantage मिलता है ओके, तो electro bleeding के लिए हमने हाँ पर diagram draw की है तो उसको समझ के लेते है electro bleeding किस तरह से किया जाता है हमने दो rod लिये है एक copper rod लिया है एक zinc rod लिया है copper rod क्यों लिया है क्योंकि मुझे लोखन की plate के उपर copper का plating करना है उसके लिए copper rod लिया है और हमने iron rod लिया है तब इसे जिसका plating करना होता है जिस दातों का plating करना होता है उसका ही electrolyte और उसका ही liquid हमें लेना पड़ेगा जिसे मुझे copper का प्लेटिंग करना है तो मैंने लिया CSO4 यहने copper sulfate लिया हुआ है तो मैंने यहाँ पे copper sulfate का liquid लिया है क्योंकि मुझे प्लेटिंग करनी है copper की लोखन के उपर तो मैंने उसका liquid ले लिया है तो next point है कि मुझे जिसका प्लेटिंग करना है उसका battery को positive को जोड़ना पड़ेगा और जिसे प्लेटिंग करनी है वो negative में जोड़नी पड़ेगी इसके लिए मैंने copper की plate को battery के positive यहने anode से connected किया है तो यह anode बन गया है और iron की plate के और copper का प्लेटिंग करना है उसके लिए मैंने उसको जोड़ दिया है cathode मैंने negative में जोड़ दिया है इसका मतलब iron की plate अभी मेरी बन गी है cathode और copper की plate बन गी है मेरी anode so अभी यह किस तरह से working करेगा उसको जानते जैसी battery का supply हम लोग चालू करेंगे तो battery का positive supply मिलेगा copper की plate को और battery का negative supply मिलेगा iron की plate को तो अंदर क्या हो जाएगा electrolysis का process सबसे पहला शुरू हो जाएगा तो electrolysis के पहले process जैसी शुरू होती है तो वैसी ही मैंने इसकी jar के अंदर जो cuSO4 रखा है cuSO4 के दो main particles क्या हो जाएगे सबसे पहले अलग हो जाएगे माँने इसका मतलब जो cu है वो iron के प्लेटियो पर जाके बैटना चालू करेगा ने लेर बनाना चालू करेगा धीरे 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 और एसो फोर क्या करेगा वो कॉपर प्लेट के उपर आके बैटेगा और कॉपर के अंदर की जितने भी स्यू है उन सब को क्या करेगा धीरे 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 क्या करेगा बाहर निकालेग और सभी molecules में से क्या आएगे Cu के बाहर आएगे और वो iron की plate के ऊपर जाके बैटना चालो हो जाएगे क्योंकि iron की plate हमारी कौन सी है negative है तो negative होने के बएशे जितने भी Cu बाहर आएगे वो plus होने के बएशे सब iron की plate के ऊपर आके बैटना चालो कर देंगे और दीरी दीरी जो plate है हमारी iron की क्या बढ़ने लगेगी copper की दिखने लगेगी और दीरी दीरी इस copper की plate का दिखनेस क्या होने लगेगा दोस्तों कम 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 होने लगेगा और iron की plate का दिखनेस दीरी दीरी क्या होने लगेगा बढ़ने बढ़ने लगेगा तो इस तरह से ये प्रोसेस क्या होती है ये लिटिम रेटिंग की होती है I hope so तुभी ये मेरा टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आ रहेगा ऐसी मैं आपसे आशा करता हूँ ऐसी मेरी वीडियो देखने के लिए चैड़ों को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूले